आजकल वॉलिबूड इंडस्ट्रीज में हर जग सल्मान और सोनाक्षी के ही चर्चे हो रहे हैं जिसकी वज़ा है इन दोनों का रिलेशन्सीप और इनकी होने वाली ग्रैंड साधी इसी शाधी को लेकर अलग-अलग लोग अलग-अलग बाते कर रहे हैं और कुछ खुलासे भी कर रहे हैं लेकिन क्या आप जानते हैं सल्मान खान और सोनाक्षी शिन्हा के इसी ग्रैंड साधी के बारे में आम लोगों के अलावा सलमान खान की इभावी मलाईका अरोरा ने भी एक बहुत बड़ा खुलासा किया है जिसे जानकर आप सभी की भी आँखे फटी की फटी रह जाएंगी और आप सब भी इस खुलासे के बारे में जानकर भरोसा नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये बात ही है इतनी हैरान कर देने वाली तो चलिए जानते हैं कि आखेट मलाईका अरोरा ने और कौन सा बड़ा खुलासा किया है सलमान और सुनाक्षी के शादी को लेकर बगर इससे पहले आप मेरी वीडियो को लाइक जरूर कर दें जैसे कि आप सब जानते हैं कि इन देनों वालीवुड इंड़स्ट्री के गलियारों में सिर्फ और सिर्फ सलमान और सुनाक्षी की शादी की ही चर्चे चल रहे हैं क्योंकि इन दोनों के बारे में ये खबरें हैं कि जल्द ही सलमान खान और सुनाक्षी सिन्ना एक जोड़े में बंदने वाले हैं और जल्द ही शादी करने वाले हैं तभी तो दोनों का नाम मीडिया में इतना ज्यादा उच्छाला जा रहा है इसी साधी को लेकर सलमान खान की भावी मलाईका अरोरा ने एक ऐसा खुलासा किया है कि ये जो साधी सलमान खान और सुनाक्षी सिंधा को लेकर ये फ़ाहें चल रही है तो मैं और सब को भी बता दूं कि सल्मान खान की गर्ल्फरेंड और वो जिससे शादी करने वाले हैं वो सुनाक्षी सिन्धानी बल्कि हॉलीबूड की एक्ट्रेस समान्था लॉकूड है जी हाँ आप सभी सुनकर हैरान हो गए ना मगर ये बात बिल्कुल सच है उन्होंने कहा कि सल्मान खान सुनाक्षी सिन्धा को नहीं बल्कि समान्था को डेट कर रहे हैं जिनके साथ सल्मान खान सादी की तयारियां में लगे हुए है मगर लोगों को तो ये गलत फैमी है कि सल्मान खान की गर्ल्फरेंड सुनाक्षी सिन्धा है सल्मान खान और सुनाक्षी सिन्हा के बारे में जो अफवा उड़ाई जा रही है वो सरासर गलत है